नमस्कार, फर्स्ट बिहार देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ जोया। विपक्षी एकजुटता की बैठक खत्म हो चुकी है, लेकिन इस वक्त बिहार में एक चर्चा बेहद ही आम है। चर्चा ये हो रही है कि जल्द ही मंत्रिमंडल विस्तार होगा। चर्चा ये भी हो रही है कि बैठक से पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे के बीच इस मंत्रिमंडल विस्तार पर चर्चा हुई और मल्लिकार्जुन खड़गे ने साफ तौर से कहा है कि जल्द से जल्द ये काम निपटा लिया जाए। दरअसल बैठक से पहले भी congress के प्रदेश अध्यक्ष akhilesh singh का बयान निकलकर सामने आया था, जहां उन्होंने कहा था कि मानसून सत्र से पहले ही मंत्रिमंडल विस्तार होगा, जिसमें congress के दो मंत्री और राजद के दो मंत्री होंगे। दरअसल विपक्षी एकता की मीटिंग में राहुल गांधी के आगमन से पहले ही आयोजित पत्रकार वार्ता में congress के बिहार प्रदेश अध्यक्ष akhilesh singh ने कहा था कि विपक्षी दलों की बैठक के बाद nitish Cabinet का विस्तार किया जाएगा और इस कैबिनेट विस्तार में congress के दो और राजद के एक मंत्री बनाए जाएंगे। जिसके बाद अब ये चर्चा शुरू हो गई है कि बैठक के बाद आखिरकार कब कैबिनेट का विस्तार किया जाएगा। इस बीच विपक्षी बैठक के खत्म होने के बाद राहुल और खड़गे के दिल्ली वापसी से पहले नीतीश कुमार ने इस मसले पर congress नेता राहुल गांधी, राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और congress के राष्ट्रीय महासचिव वेणुगोपाल राव से बातचीत की है और congress नेता की तरफ से जल्द से जल्द कैबिनेट का विस्तार करने को कहा गया है। मालूम हो कि बिहार में 10 जुलाई को मानसून सत्र शुरू होने वाला है। ऐसे में अब ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार मानसून सत्र शुरू होने से पहले अपने कैबिनेट का विस्तार करना चाहेंगे, ताकि इस बार का मानसून सत्र नए मंत्रियों के साथ शुरू हो। हालांकि इसको लेकर अभी तक कोई औपचारिक पुष्टि नहीं की गई है। आपको बताते चलें कि nitish Cabinet में फिलहाल अभी मुख्यमंत्री को छोड़कर 30 मंत्री हैं। बाकी के चार विभागों की जिम्मेवारी अलग-अलग मंत्रियों को अतिरिक्त प्रभार के तौर पर दी गई है। इस महागठबंधन सरकार के तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने 10 अगस्त 2022 को पद एवं गोपनीयता की शपथ ली थी। इसके बाद 16 अगस्त को इस सरकार में शामिल मंत्रियों के बीच विभाग का बंटवारा किया गया था। इसके 10 माह बाद दूसरी बार राज्य मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ। वहीं नीतीश मंत्रिमंडल में वर्तमान समय में congress कोटे से दो मंत्री अशफाक आलम और मुरारी गौतम थे। अब देखने वाली बात यह है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये कैबिनेट विस्तार क्या वाकई में मानसून सत्र से पहले कर लेंगे। देखिए, बिहार में विपक्षी एकजुटता की बैठक तो अब खत्म हो चुकी है, लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि क्या मानसून सत्र से पहले क्या वाकई में मंत्रिमंडल विस्तार होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए, तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे फर्स्ट बिहार झारखंड के साथ।
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं, हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.